Hello my dear friends, स्वागत है आपके अपने चैनल study IQ premium में। चलिए देख लेते हैं सत्ताईस एक दो हज़ार चौबीस के फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के दोनों क्वेश्चनों को यहाँ पे हम देखेंगे। यहाँ पे नीचे जो हमने दिए हैं सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन हैं उनको भी हम देखेंगे, ठीक है। हिंदी और जीके के क्वेश्चन मिक्स हैं इसमें, तो सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल हूबहू कोई क्वेश्चन आपका बिल्कुल सेम टू सेम पूछा जा रहा है। तो चलिए एंड तक वीडियो को ज़रूर देखना। पहला है क्वेश्चन देखिए, अनुच्छेद 148 का संबंध किससे है? तो देखिए अनुच्छेद 48 जो है आपका महालेखा परीक्षा से संबंधित है, ठीक है। किससे? नियंत्रक एवं महालेखा जो परीक्षक होता है उससे संबंधित है आपका अनुच्छेद 148। तो अनुच्छेद जो है आपके इंपॉर्टेंट, उनको आप जरूर देख करके जाएं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, 2022 में राष्ट्रीय खेल में कुल खेल पुरस्कार कितने मिले थे? तो देखिए 2022 में राष्ट्रीय खेल में कुल कितने खेल शामिल किए गए थे? तो देखिए 36 खेलों को शामिल किया गया था 2022 के राष्ट्रीय खेलों में, ठीक है, 36 खेल। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है 1936 में आयोजित बर्लिन ओलंपिक में हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? तो देखिए वर्तमान में ये जो 1936 में हुआ था इसके बारे में पूछा है, सबसे पहले पूछा था उसमें ओलंपिक के सर्वप्रथम जो थे उन्हें उनके बारे में भी पूछा था। तो देखिए मेजर ध्यानचंद जो हैं आपके 1936 में आयोजित बर्लिन ओलंपिक में हॉकी के टीम के कप्तान थे मेजर ध्यानचंद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन अगला है आपका, उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए उपाधियों का अंत जो है आपके अनुच्छेद 18 से संबंधित है, ठीक है, किसमें है? अनुच्छेद 18 में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन अगला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दक्षिण भारत में पहला वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन कहाँ चलाया, कहाँ से कहाँ तक था ये? तो देखिए बेंगलुरु से मैसूर के बीच ये चलाया गया था, ठीक है। दक्षिण भारत का ये पहला रेलवे ट्रैक है बेंगलुरु से मैसूर के बीच। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा गया, अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? तो देखिए अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? नर्मदा और ताप्ती, ये दोनों ही आपकी अरब सागर में गिरती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ई कॉमर्स क्या होता है? तो देखिए ई कॉमर्स से संबंधित क्वेश्चन आपका पूछा गया, इंटरनेट के माध्यम से व्यापार होता है। ई कॉमर्स कंपनी आपने देखी होंगी, जैसे कि आपका फ्लिपकार्ट हो गया और आपका अमेजोन हो गया, ये सभी आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट हैं जो कि इंटरनेट के माध्यम से आपको व्यापार करती हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन अगला पूछा गया, हड़प्पा सभ्यता किस दिशा में फली फूली? तो देखिए किस दिशा में आपकी फली फूली थी हड़प्पा सभ्यता, तो ये फिर ये थी दक्षिण पूर्वी में, ठीक है, किसमें? दक्षिण पूर्व में। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा आपका अनुराग शब्द का विलोम शब्द। देखिए अनुराग शब्द का जो विलोम शब्द हो जाएगा विराग हो जाएगा, ठीक है। ये हिंदी से क्वेश्चन पूछा गया। अगला क्वेश्चन भी हिंदी से ही है। उत्कर्ष का विलोम शब्द आपसे पूछा तो उत्कर्ष का हो जाएगा अपकर्ष। क्या हो जाएगा? अपकर्ष। ये हिंदी के क्वेश्चन आपके सेम टू सेम ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं या कुछ थोड़ा बहुत अंतर करके पूछे जा रहे हैं, तो इनको आप ज़रूर देखें, इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। कमल का पर्यायवाची आपसे पूछा, नीरज, जलद और पंकज, ये तीनों ही आपके जो हैं कमल के पर्यायवाची हैं। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। सूरज का पर्यायवाची आपसे पूछा है, तो देखिए सूरज का पर्यायवाची क्या है? रवि, भास्कर, दीनानाथ और दिवाकर, ये सभी जो हैं सूरज के पर्यायवाची हैं, ठीक है। जो हम करा रहे हैं ना बच्चों, इनको आप सभी के जो आपके सूरज के और जो भी आपके हमने पर्यायवाची कराए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपके हो चुके हैं, तो उनको आप ज़रूर देख लें, ठीक है। इनसे ही रिलेटेड आपके जैसे दिवाकर यहाँ पे पूछ लिया और किसी में पूछ रहा है रवि के बारे में, तो अलग-अलग पूछ रहा है, ठीक है। चलिए सभी को आप ज़रूर देखें। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या किस राज्य में? तो सिक्किम राज्य की जनसंख्या सबसे कम है 2011 की जनगणना के अनुसार। अगर ज़्यादा पूछे तो यूपी की सबसे ज़्यादा है, उत्तर प्रदेश की, ठीक है। ये भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। और सबसे ज़्यादा जो आपकी सबसे बड़ा राज्य जो है राजस्थान है, ठीक है, क्षेत्रफल में, ये भी आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। और गुजरात की जो सीमा है सबसे अधिक लगती है भारत में, ठीक है, बिल्कुल सबसे बड़ी जो सीमा है गुजरात की है। चलिए अगला क्वेश्चन, लुई नगाई महोत्सव किस राज्य से संबंधित है? देखिए महोत्सव से संबंधित आपके क्वेश्चन, एक क्वेश्चन हर एक एग्जाम में है। तो देखिए मणिपुर में ये उत्सव मनाया जाता है, तो ये मणिपुर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है आपके 27 के सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चनों को देखेंगे हम यहाँ पे। तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपका हिंदी से है। जल का पर्यायवाची आपसे पूछा, पानी, नीर, पेय और वारी, ये सारे के सारे जो हैं आपके जल के पर्यायवाची हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गरबा लोक नृत्य कहाँ से है? तो देखिए गरबा जो है आपका कहाँ से है? गुजरात से, और डांडिया भी आपका गुजरात से है, ठीक है। तो इनको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। लोक नृत्य से संबंधित एक क्वेश्चन आ रहा है, तो सभी नृत्य से संबंधित क्वेश्चन को आप देख के जाएंगे। अगला है आपका चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो देखिए इसका जन्म जो हुआ था, चंद्रगुप्त मौर्य जी का जन्म जो हुआ था 345 ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन अगला है, लेवेंडर महोत्सव कहाँ आयोजन किया जाता है? तो देखिए ये उत्सव से क्वेश्चन है आपका, ये किया जाता है जम्मू कश्मीर में आपका ये मनाया जाता है लेवेंडर महोत्सव। अगला है छक्के छुड़ा देना मुहावरे का अर्थ आपसे पूछा है यहाँ पे, तो इसका अर्थ हो जाएगा बुरी तरह से परास्त कर देना या बुरी तरह से हरा देना, ठीक है, छक्के छुड़ा देना। चलिए अगला क्वेश्चन, पार्थ का यहाँ पे पर्यायवाची आपसे पूछें तो क्या हो जाएगा? अर्जुन हो जाएगा, धनंजय हो जाएगा, सव्यसाची हो जाएगा, ठीक है, ये आपके पर्यायवाची हो जाएंगे पार्थ के। चलिए अगला क्वेश्चन, स्वर्ण सिंह समिति, देखिए स्वर्ण सिंह समिति किससे संबंधित है या किस संविधान में इसके जो रिलेटेड जो है क्या जोड़ा गया था स्वर्ण सिंह समिति के संबंध में? देखिए मौलिक अधिकार जोड़े गए थे स्वर्ण सिंह समिति से, ठीक है, इसकी सिफारिश पे क्या जोड़े गए थे? मौलिक कर्तव्य, ध्यान रखेंगे। चलिए समितियां आपके लिए महत्वपूर्ण है, सभी समितियों को आप देख करके जाएं। बलवंत मेहता समिति किससे संबंधित है? तो ये है त्रिस्तरीय पंचायती राज्य से, ठीक है, किससे संबंधित है? त्रिस्तरीय पंचायती राज्य से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, दो हज़ार बारह सॉरी दो हज़ार पंद्रह राष्ट्र खेल कहाँ हुए थे? तो ये केरला में हुए थे, केरल में इन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, खेल से संबंधित क्वेश्चन आपके ऐसे ही पूछे जा रहे हैं। C two H five O H किसका रासायनिक सूत्र है? तो ये एथेनॉल का रासायनिक सूत्र है, इसको आप जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, दो रेलवे लाइन के बीच की दूरी आपसे पूछी गई, तो देखिए 1.67 मीटर जो है आपकी दो रेलवे लाइन की बीच की दूरी होती है, जो आपकी पटरियों की बीच की जो दूरी होती है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया बीसीसीआई का नया अध्यक्ष, तो देखिए सबसे पहले भी अध्यक्ष पूछे गए थे, तो रोजर बिन्नी जो है आपके वर्तमान में नए अध्यक्ष हैं बीसीसीआई के, ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया गुप्त वंश का संस्थापक, तो देखिए गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त, ठीक है, क्या हो जाएगा? श्री गुप्त जो है आपके गुप्त वंश के संस्थापक हैं, इनको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके दोनों शिफ्टों में आपके पूछे गए हैं 27 तारीख को, और सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट थे। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करें और अपने साथियों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाएं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।